अपना Twitter account permanently delete करने के लिए सबसे पहले आप ट्विटर को ओपन कर लीजिएगा। ट्विटर ओपन करने के बाद आप अपना आईडी लॉगिन कर लीजिएगा और लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे लेफ़्ट साइड में तो आपका प्रोफाइल दिखेगा, आपको उस पर आपको क्लिक कर लेना होगा। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे देखना है, यहाँ पर नीचे आना है और सेटिंग एंड प्राइवेसी का आपको आपको देखने को मिलेगा, सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर आपको क्लिक कर लेना होगा। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों जैसे ही आप सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, योर अकाउंट पर आपको क्लिक कर लेना होगा। चलिए योर अकाउंट पर हम क्लिक कर लेते हैं। योर अकाउंट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने यहाँ पर देखने को मिल जाएगा डीएक्टिवेट अकाउंट। आपको डीएक्टिवेट अकाउंट पर आपको क्लिक कर लेना होगा। दोस्तों आपको बता दें डीएक्टिवेट अकाउंट यहाँ पर है, परमानेंटली डिलीट या हमेशा के लिए अपना Twitter account delete करने के लिए यहाँ पर आपको डीएक्टिवेट ही करना होता है और 30 दिनों के बाद आपका अकाउंट हमेशा के लिए बंद हो जाता है, डिलीट हो जाता है, परमानेंटली डिलीट हो जाता है। तो इसका जो नियम है यही है, अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर देंगे, उसके बाद आप 30 दिनों तक, 30 दिनों के भीतर आप लॉगिन नहीं करेंगे। तीस जैसे ही 30 दिन कंप्लीट होगा, 30 दिन के बाद आपका अकाउंट परमानेंटली ऑटोमेटिक ही डिलीट हो जाएगा दोस्तों। तो परमानेंटली डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पर डीएक्टिवेट पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आप 30 दिन तक आप लॉगिन मत कीजिएगा, 30 दिन के बाद हमेशा के लिए अपने से डिलीट हो जाएगा, फिर लॉगिन नहीं हो पाएगा। आप चाहेंगे, कोई चाहेगा भी तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं हो पाएगा, हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। चलिए डीएक्टिवेट पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही आप डीएक्टिवेट पर दोस्तों आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपके सामने देख लीजिए जो चीज़ हम आपको बताएं यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। देखिए यहाँ पर दिया है तीस डेज है ना, यहाँ पे देखिए तीस दिन लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको क्या करना है तो यहाँ पर आप देखेंगे डीएक्टिवेट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, आपको डीएक्टिवेट पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप डीएक्टिवेट पर आप क्लिक करेंगे आपको अपना यहाँ पर पासवर्ड आपको अपना डाल लेना होगा, जो आपके Twitter account का जो पासवर्ड है यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल करके आप अपना अकाउंट को डीएक्टिवेट यहाँ से करेंगे। चलिए हम पासवर्ड डाल लेते हैं। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डीएक्टिवेट पर आपको क्लिक कर देना होगा। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं।
जैसे ही डीएक्टिवेट पर आप क्लिक करेंगे यहाँ से पूछा जाएगा your account will be deactivated, क्या आप अपने यहाँ पर मतलब कि आपसे पूछा जाएगा तो यहाँ पर आप यस कर दीजिएगा, है ना, कि हाँ भाई हमको अपना अकाउंट को डीएक्टिवेट करना है, तो यस पर आपको क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप यस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं this password your entered was incorrect, यानी कि मेरा जो पासवर्ड हम डाले हैं वो पासवर्ड गलत डाल दिए हैं, पासवर्ड को सही डालना है। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड मेरा गलत था, पासवर्ड यहाँ पर हम सही डाल लेते हैं। पासवर्ड सही डालने के बाद डीएक्टिवेट पर हम फिर से क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर हम यस डीएक्टिवेट पर क्लिक करते हैं। अब ये डीएक्टिवेट, यहाँ पर देखिए योर अकाउंट इज डीएक्टिवेटेड, यानी कि आपका जो अकाउंट है वो डीएक्टिवेटेड यानी कि डीएक्टिवेट हो गया दोस्तों। ठीक है, इसके बाद गो इट पर आपको क्लिक करना था। उसके बाद आपका जो, जो आपका आईडी है वो ऑटोमेटिक लॉग आउट भी हो जाएगा। तो अभी आपको लॉगिन नहीं करना है तीस दिन तक, तीस दिन तक आप लॉगिन मत कीजिएगा, आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। और अभी जब आपने डीएक्टिवेट कर दिया तो अब जो भी आपकी चीज़ें हैं वो किसी को नहीं दिखेगी, आपका अकाउंट ट्विटर पर किसी को नहीं दिखेगा दोस्तों। तो इस तरीके से आप अपना Twitter Account hamesha ke liye band कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं दोस्तों। मेरे तरफ से दिया गया जानकारी आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thanks for watching my video दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।